Government Naukri Official में आप सबका स्वागत है। आज फिर एक नई अपडेट लेकर आया हूँ। यहाँ National Fertilizer Limited से इंजीनियरिंग वालों के लिए बम्पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। MECHANICAL, ELECTRICAL और सिविल वाले ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि यहाँ डायरेक्ट इंटरव्यू देना है और फॉर्म ऑफलाइन अप्लाई करना है। आइए हम एक एक करके जानते हैं। ये government of India undertaking company है। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख सकते हैं और डेट देख सकते हैं, अट्ठाईस अप्रैल को ये निकाली गई है। तो RECRUITMENT यहाँ देखते हैं, यहाँ जो भर्तियाँ निकाली गई हैं mechanical, electrical, instrumentation, chemical laboratory, civil and fire and safety engineering पद और नॉन इंजीनियरिंग पद दोनों के लिए निकाली गई हैं। MECHANICAL, ELECTRICAL, सिविल के लिए यहाँ गोल्डन चांस है, आप सभी ज़रूर अप्लाई करें। ये जो National Fertilizer Limited company है वो profit making central public sector company है। आइए हम पूरी वैकेंसी पोजीशन को जानते हैं। इसमें जो निकाली गई है पहली वैकेंसी PRODUCTION ENGINEER के लिए निकाली गई है। दो कैटेगरी है इसमें, इंजीनियर और मैनेजर। इसमें आपको ग्रेड पे दिया जाएगा ई वन और ई फोर। इसमें आपका ईयरली जो पैकेज बनता है वो ग्यारह लाख से उन्नीस लाख तक आपको दिया जाएगा। यहाँ वैकेंसी डिवाइड कर दी गई है सब कैटेगरी में। और अगली पोस्ट की बात करें तो यहाँ निकाली गई है MECHANICAL फील्ड में दो कैटेगरी के लिए, इंजीनियर और manager. E one E four grade pay से आपको यहाँ ईयरली तनख्वाह मिल, ईयरली तनख्वाह यहाँ बता दी गई है ग्यारह से उन्नीस लाख आपको ईयरली यहाँ आपका पैकेज बनता है। और यहाँ वैकेंसी कैटेगरी वाइज डिवाइड कर दी गई है। वहीं बात करें अगली वैकेंसी की तो ELECTRICAL ENGINEER के लिए निकाली गई है दो कैटेगरी के लिए, इंजीनियर और मैनेजर के लिए। E one E four grade pay के अकॉर्डिंग आपको ग्यारह से उन्नीस लाख तक ईयरली पैकेज आपको यहाँ मिलेगा। और अगली वैकेंसी की बात करें तो ये INSTRUMENTATION ENGINEERING के लिए निकाली गई है। इसमें केवल इंजीनियरिंग के लिए निकाली गई है, इसमें कोई मैनेजर की पोस्ट नहीं है। ई वन ग्रेड पे आपको दिया जाएगा, मतलब ग्यारह लाख तक आपका ईयरली पैकेज बन सकता है यहाँ। और अगली वैकेंसी की बात करें तो CIVIL ENGINEER के लिए निकाली गई है। ई वन ग्रेड पे आपको इसमें भी दिया जाएगा ग्यारह लाख तक मंथली पैकेज है। और केमिस्ट की निकाली गई है, इसमें केमिकल लैब वाले लैब का जिसका एक्सपीरियंस है वो इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें। और फायर एंड सेफ्टी इंजीनियरिंग के लिए निकाली गई है, इसमें भी आपका ई वन ग्रेड पे आपको दिया जाएगा, कम से कम ग्यारह लाख का इसमें पैकेज रहेगा। टोटल वैकेंसी फिफ्टी टू है, वैकेंसी कैटेगरी वाइज डिवाइड कर दी गई है। तो आइए हम इसका डिटेल एक एक करके जानते हैं। इसका फॉर्म जो आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है, वीडियो के एंड तक बने रहिए, मैं बताऊंगा इसको कैसे अप्लाई करना है। वहीं बात करें तो ग्रेड पे की, जो इसमें ग्रेड पे जो दिया गया है केमिस्ट और इंजीनियर का, वो चालीस हज़ार से सत एक लाख चालीस हज़ार तक दिया गया है। और जी, और इसमें बात करें तो अपॉइंटमेंट प्लेसमेंट की, इसमें आपको एक मेडिकल फिटनेस एग्ज़ाम या फिटनेस टेस्ट भी आपको लगेगा। ये तो कॉल लेटर लेने के बाद की प्रोसीजर है। बात करें तो क्राइटेरिया की, जो इसमें इंजीनियर PRODUCTION की वैकेंसी है उसमें आपकी डिग्री में कम से कम कम से कम आपको साठ परसेंट मार्क्स होना चाहिए, बीटेक की डिग्री होनी चाहिए PRODUCTION फील्ड में, आपकी एज तीस ईयर्स से कम होनी चाहिए और एक साल का आपको एक्सपीरियंस इसमें मांगा है कोई भी पब्लिक प्राइवेट गवर्नमेंट सेक्टर में। अगली पोस्ट की बात करें तो Manager PRODUCTION में आपकी एज कम से कम पैंतालीस ईयर से कम होनी चाहिए, इसमें भी नौ साल का एक्सपीरियंस मांगा है कोई भी पब्लिक गवर्नमेंट सेक्टर में आपको इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए। वहीं अगली पोस्ट की बात करें जो MECHANICAL की निकाली गई है इंजीनियर और मैनेजर के लिए, इसमें भी कम से कम आपकी डिग्री में साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए, आपकी जो बीटेक की डिग्री है इन MECHANICAL फील्ड की, और इसमें एज लिमिट तीस और पैंतालीस ईयर दे दी गई है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो कम आपको यहाँ कम से कम अमोनिया यूरिया फर्टिलाइज़र का कुछ ज्ञान होना चाहिए, केमिकल प्रोसेस के पेट्रोल केमिकल इंडस्ट्री का कुछ ज्ञान होना चाहिए। एक्सपीरियंस इसमें एक साल और नौ साल का इसमें एक्सपीरियंस कोई भी पब्लिक और गवर्नमेंट सेक्टर में मांगा गया है। वहीं अगली वैकेंसी की बात करें तो ELECTRICAL में भी मैनेजर और इंजीनियर की पोस्ट में तीस और पैंतालीस ईयर एक्सपीरियंस एज लिमिट दे दी गई है। कम से कम साठ परसेंट आपकी डिग्री में मार्क्स होना चाहिए ELECTRICAL की, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। वहीं एक्सपीरियंस की बात करें तो एक से लेकर नौ साल तक का इसमें एक्सपीरियंस मांगा है। एक, एक ईयर का एक्सपीरियंस इंजीनियर के लिए मांगा है, नौ साल का एक्सपीरियंस मैनेजर के लिए मांगा है। वहीं अगली वैकेंसी की बात करें तो इंजीनियर INSTRUMENTATION में निकली है। बीटेक की डिग्री आपकी INSTRUMENTATION की कम से कम साठ परसेंट की होनी चाहिए। एज लिमिट तीस ईयर यहाँ दे दी गई है और इसमें भी एक साल का आपको एक्सपीरियंस मांगा है, कोई भी पब्लिक और गवर्नमेंट सेक्टर कोई भी चलेगा। और इंजीनियर CIVIL की बात करें तो इसमें भी आपको साठ परसेंट मार्क्स आपकी डिग्री में होना चाहिए। इसमें भी तीस ईयर आपकी एज लिमिट दे दी गई है। आपको इसमें गवर्नमेंट या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में आपने जो काम किया उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए एक साल का। और केमिस्ट की बात करें तो एमएससी होना चाहिए आपको केमिस्ट्री में, एज लिमिट तीस ईयर दे दी गई है। टोटल वन ईयर का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए कोई भी प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट सेक्टर में। आपको ammonia urea fertiliser complex, continue process, petrol chemical industry, इन सब का ज्ञान होना चाहिए। इंजीनियर फायर एंड सेफ्टी की बात करें तो साठ परसेंट मार्क्स आपकी डिग्री में होना चाहिए इंजीनियर की फायर एंड सेफ्टी में। तीस ईयर का यहाँ एज लिमिट दे दी गई है और आपको कम से कम एक साल का फायर एंड सेफ्टी में एक्सपीरियंस होना चाहिए फायर गार्ड में, कोई भी गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर में। एज लिमिट ऊपर बता दी गई है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी ऊपर बता दिया गया है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लेना। पे स्केल भी यहाँ बता दिया गया है, ई वन और ई फोर ग्रेड पे आपको दिया जाएगा। अगर कोई व्यक्ति गवर्नमेंट या पब्लिक सेक्टर या कोई भी ऑटोनॉमस कंपनी में काम करता है, संस्था में काम करता है, उसको E one A E four grade pay के अनुसार जिनको पहले जो तनख्वाह मिलती थी उसके अकॉर्डिंग यहाँ ई वन और ई फोर ग्रेड पे बता दिया गया है। इसके अकॉर्डिंग आपको ईयरली पैकेज वहाँ साफ साफ मेंशन कर दिया गया है। इंजीनियर, केमिस्ट और मैनेजर की यहाँ जो पे स्केल है वो पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख चौबीस हज़ार तक है और मैनेजर का एक लाख सत्तर हज़ार तक यहाँ आपको पे स्केल बताया गया है। बारह लाख पर एनम और छः लाख पर एनम मैनेजर का और इंजीनियर का यहाँ बता दिया गया है। और एक्सपीरियंस की बात करें तो एक या दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ मांगा है इंजीनियर के लिए एक साल का। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो सात सौ रुपये लगनी है जनरल you OBC candidate को, और कोई फ़ी नहीं देनी है एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी और एक्स सर्विस मैन को। तो यहाँ जो फ़ी है वो आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवानी है। फॉर्म अप्लाई करने की प्रोसीजर मैं बता दूंगा। इस इसमें जो फॉर्म अप्लाई आपको करना है वो ऑफलाइन अप्लाई करना है। सबसे पहले आपको जाना है W W dot national fertilizer dot com की वेबसाइट पर, करियर सेक्शन में जाना है, रिक्रूटमेंट में जाना है, recruitment and fire and safety, वहाँ से आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन फॉर्म को आपको डाउनलोड करके भरना है और उसमें सारे अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाकर स्पीड पोस्ट से आपको नीचे दिए गए एड्रेस पर सेंड कर देना है। General manager HR national fertilizer limited. Pin pin code यहाँ दे दिया गया है two zero one three zero one. ध्यान रखिए, जब आप स्पीड पोस्ट से आप जब ये एप्लीकेशन फॉर्म भर के अपने क्वालिफिकेशन लगा के सेंड करेंगे तो आपको ऊपर मेंशन करना है आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। Application for the post of engineer या मैनेजर, तो आपको लिफाफे के ऊपर लिखना पड़ेगा आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी बता दी गई क्या क्या लगाना है। डेट ऑफ बर्थ लगाना है, ऐसा डेट ऑफ बर्थ टेंथ की मार्कशीट आपसे आपकी डेट ऑफ बर्थ जांची जाएगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाना है, आपको पे स्केल पहले कितना मिलता था। एप्लीकेशन फ़ी का आपको एक डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है, डिमांड ड्राफ्ट बता दिया गया है कितना, सात सौ रुपये का बनवाना है। जनरल ओबीसी को, एससी एसटी को कोई फ़ी नहीं देनी है। और फॉर्म को ऑफलाइन अप्लाई करना है। W W dot national fertilizer dot com की वेबसाइट से आपको फॉर्म मिल जाएगा करियर रिक्रूटमेंट सेक्शन पर, और उसको अपने क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट लगाकर दिए गए एड्रेस में पिन कोड में two zero one three zero one speed post के थ्रू आपको सेंड करना है। और उस लिफाफे के ऊपर आपको पोस्ट मेंशन करना है, application for the post of dash, जो पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो लिख दें। तो ऐसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है और इसके साथ एक डिमांड ड्राफ्ट सात सौ रुपये का ज़रूर लगाना है, सिर्फ जनरल और ओबीसी वाले कैंडिडेट को, बाकी पीडब्ल्यूडी एक्स सर्विसमैन को कोई डिमांड ड्राफ्ट नहीं लगाना है।
तो बात करते हैं शॉर्ट लिस्टिंग प्रोसीजर की। अगर यहाँ पर डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, अगर बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन उन लोगों के पास आए कि बहुत ज़्यादा लोगों ने अगर इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया तो वो एक एग्ज़ाम भी कंडक्ट करा सकते हैं। दिल्ली रीजन में या ऑल इंडिया रीजन में कहीं भी एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन उन लोगों के पास एप्लीकेंट बहुत ज़्यादा आए, या तो वो सीधा पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुला लेंगे। वहीं वहीं आप W W dot national fertilizer dot com की वेबसाइट में जाकर आप फॉर्म डाउनलोड कर लीजिए, उसे भर लीजिए, अपने सारे डॉक्यूमेंट लगा के स्पीड पोस्ट दिए गए एड्रेस में कर दीजिए और ऊपर पोस्ट मेंशन करके ज़रूर लिखना application for the post of engineer या मैनेजर, जिसके लिए आप अप्लाई करें। इसकी लास्ट डेट सत्ताईस मई तक दी गई है। Government Naukri Official को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड।